दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था ये दिखाते हुए कि विदेशों में भारत का डंका किस प्रकार बज रहा है। मैंने बताया था कि मैं फ्रांस में हूँ और यहाँ पर भारतीय रुपयों को कन्वर्ट करने से मना कर दिया गया है। लोगों ने मेरी बहुत आलोचना की, कहा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, मैं झूठ फैला रहा हूँ, क्योंकि मैंने उस महिला स्टाफ को नहीं दिखाया जिसने नोटों को कन्वर्ट करने से मना किया। तो आज हम चलेंगे मनी एक्सचेंज। मेरे पास अभी तक नोटों की वो गड्डी है जो अभी तक किसी ने बदली नहीं, मेरे पास अभी भी है। अभी हम मनी एक्सचेंज चलेंगे और जानेंगे कि क्या वाकई में ही कोई इन नोटों को बदल रहा है या नहीं बदल रहा है। Hello, good morning.
Good morning.
Indian currency.
I'm sorry, but we don't trade in Indian rupee.
You don't change Indian rupees?
No, no, we don't trade at all with Indian rupee, I'm afraid.
But that is strange that you don't change Indian rupees. I mean, that is strange that you don't change Indian rupees.
I'm sorry? I know. I mean, I think that I'm not exactly sure why. I think that it might be because the Indian rupee was so unsteady.
मुझे उम्मीद है कि आपने भली भांति सुन भी लिया होगा, देख भी लिया होगा कि महिला ने साफ शब्दों में मना किया कि हम भारतीय रुपये को कन्वर्ट नहीं करते हैं। दरअसल विदेशों में डंका नहीं बज रहा, डंके की चोट से आपके दिलो दिमाग पे वार किया जा रहा है और यही वार आपको सोचने समझने नहीं दे रहा। आपकी आंखों पर पर्दा डल चुका है। आपको सरकार जो दिखा रही है, गोदी मीडिया जो दिखा रहा है, वही सच लग रहा है, लेकिन सच्चाई ये है कि रुपए का स्तर आज इतना गिर चुका है कि कोई भी देश आसानी से रुपए को कन्वर्ट करने के लिए राजी नहीं है। पहला वीडियो फ्रांस का था, ये वीडियो स्वीडन का है। फ्रांस ने भी रुपए को कन्वर्ट करने से मना किया, स्वीडन ने भी मना कर दिया। अब आप सोचिए कि डंका बज कहाँ रहा है।